हेलो नमस्कार, मैं पूर्वांग, बहुत बहुत स्वागत है आपका AabhaOnlineAcademy में। आज हम पढ़ेंगे ऋग्वैदिक काल के बारे में। अब तक हमने क्या क्या पढ़ा है? हमने पढ़ा है ऐतिहासिक परिचय, फिर ऐतिहासिक स्रोत, फिर प्रस्तर युग, फिर हमने पढ़ा ताम्रपाषाण काल, फिर हमने पढ़ा हड़प्पा संस्कृति। आज हम देखेंगे ऋग्वैदिक काल की। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के, और वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। आज के वीडियो के बाद आपको बिल्कुल भी थोड़ा सा भी डाउट नहीं रहेगा ऋग्वैदिक काल से लेके। अब बात करते हैं मूल स्थान और पहचान की। उनकी पहचान जो है और मूल स्थान कहाँ से है, हम बात करेंगे यहाँ पे आर्यों की। देखिए, आर्यों का मूल निवास आल्प्स पर्वत के पूर्वी क्षेत्र के आसपास बताया जाता है, जो वर्तमान में यूरेशिया में है। ऐसा माना जाता है जो आर्य जो है वो आल्प्स जो पर्वत है उसके जो पूर्वी क्षेत्र है उसके आसपास से है, जो कि अभी वर्तमान यूरेशिया में है। मैक्स मूलर के अनुसार आर्यों का निवास स्थान मध्य एशिया माना गया है, जो सर्वाधिक मान्य है। जो मैक्स मूलर है उनका मानना है कि जो आर्य हैं वो कहीं और से नहीं, मध्य एशिया से जो है उनका स्थान है, वो मध्य एशिया से आए हैं और वो सर्वाधिक मान्य है। भारत में आर्यों की जानकारी ऋग्वेद से मिलती है। इस वेद में आर्य शब्द का छत्तीस बार उल्लेख है। हमारे यहाँ जो है आर्यों का जो सबसे ज़्यादा जानकारी है वो कहाँ से मिलता है? हमें ऋग्वेद से मिलता है। और ऋग्वेद में आर्य शब्द जो है छत्तीस बार उल्लेख हुआ है। आर्यों का मुख्य व्यवसाय पशुचारण था एवं कृषि का स्थान गौण था। कहने का मतलब है कि उनका जो मुख्य व्यवसाय था वो क्या था? कृषि था, माफ़ कीजिएगा पशुचारण था, और कृषि का स्थान क्या है वो गौण था। आर्य समाज पुरुष प्रधान था। जैसे हमारे यहाँ एक पितृसत्तात्मक होता है, मातृसत्तात्मक होता है, तो हम यहाँ पे देखेंगे जो आर्य जो है उनका जो समाज है वो पुरुष प्रधान है। पालतू घोड़े पहली बार ईसा पूर्व छठी सहस्त्राब्दी में काला सागर और यूराल पर्वत के क्षेत्र में प्रयोग में लाए गए। ठीक है, पहली बार जो है घोड़े जो है पालतू रूप में उनको कब लाया गया? ईसा पूर्व छठी शताब्दी में। और ये कहाँ इसका प्रयोग किया गया? काला सागर और यूराल पर्वत का जो क्षेत्र है वहाँ पे। तीन हजार ईसा पूर्व यूराल क्षेत्र में घोड़े की लगभग छः हजार अस्थियाँ मिली हैं, साठ हजार अस्थियाँ मिली हैं। जो घोड़े हैं उनकी जो अस्थियाँ हैं छः तीन हजार ईसा पूर्व में कितनी मिली है? साठ हजार। और ये कहाँ पे मिला है? यूराल का जो क्षेत्र है, पूर्व यूराल है, वहाँ पे मिला है।
ऋग्वैदिक काल के अध्ययन के लिए साहित्यिक तथा पुरातात्विक साक्ष्यों का सहारा लिया जाता है। देखिए, हम जब भी भूतकाल की बात करते हैं, वहाँ पे जो भी हमें, अगर हम उसकी जानकारी लेना चाहते हैं, उसके बारे में हम पढ़ना चाहते हैं, तो उसके जानकारी के लिए हमारे पास दो ही स्रोत होते हैं। एक तो होते हैं साहित्यिक, दूसरे होते हैं पुरातात्विक। कहीं कहीं पे हमें साहित्यिक स्रोत नहीं मिलते हैं, कहीं कहीं पे हमें पुरातात्विक स्रोत से ही काम चलाना पड़ता है। अब साहित्यिक स्रोत जो है वो जो लिखना पढ़ना जानते होंगे वो लिखेंगे पढ़ेंगे, अगर वो साहित्य लिखते हैं या अपने बारे में कुछ कहीं पे लिखवाते हैं तो जाके हमें साहित्यिक स्रोत मिलेगा, लेकिन जो मैक्सिमम मिलते हैं हमें पुरातात्विक स्रोत ही मिलते हैं। अब हम बात करते हैं साहित्यिक साक्ष्य की। साहित्यिक साक्ष्य में क्या क्या है? सबसे पहले क्या है? ऋग्वेद है। साहित्यिक जो स्रोत है उसमें सबसे पहला क्या है? ऋग्वेद है। ऋग्वेद एक संहिता है जिसमें दस मंडल है तथा एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त है। ऋग्वेद के तीन पाठ हैं। देखिए, सबसे पहले जो है ऋग्वेद क्या है? एक संहिता है जिसमें दस मंडल तथा एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त है। ऋग्वेद के तीन पार्ट है, कौन कौन है? पहला है आपका शाकल, जिसमें कितने मंत्र हैं? एक हज़ार सत्रह। दूसरा है बालखिल्य, इसमें कितने मंत्र हैं? ग्यारह मंत्र है। और तीसरा क्या है? वास्कल, इसमें कितने मंत्र है? छप्पन मंत्र है। अब हम बात करते हैं पुरातात्विक साक्ष्य की। अब इसको जानने के लिए, ऋग्वैदिक काल को जानने के लिए हमें एक और साक्ष्य क्या है? पुरातात्विक। बेगाज कोई अभिलेख, जो मितनी अभिलेख है, जिसको मितनी अभिलेख के नाम से भी जानते हैं, चौदह सौ ईसा पूर्व के एक लेख में हिती राजा सुबली लिम्मा और मितनी राजा मितियु अजा के मध्य हुई संधि के साक्षी के रूप में वैदिक देवताओं इंद्र, वरुण, मित्र, नात्स्य का उल्लेख किया गया है। इसके अतिरिक्त इनका उल्लेख ऋग्वेद में भी किया गया है। देखिए, ये जो देवताएं हैं, इंद्र हो गए, वरुण हो गए, मित्र हो गए, नात्स्य हैं, ये आज भी हम देखते हैं भगवान इंद्र को जो है वर्षा का जो है देवता माना जाता है। तो आज भी जो है हम देखते हैं कि जो पौराणिक हमारी कथाएं हैं, वहाँ पे जो देवी देवताएं हैं उन्हें हम बहुत ही सदियों से मानते पूजते आए हैं। तो हम देखते हैं कि जो चौदह सौ ईसा पूर्व में जो है बेगाज कोई अभिलेख, जिसको मितनी अभिलेख कहते हैं, वहाँ पे हमें एक दो राजाओं के बीच में संधि मिलती है। एक मितनी राजा है और एक जो सुबली लिमा राजा है। तो उनके मध्य एक संधि जो हुई, उसमें जो है जो वैदिक देवता है इंद्र, वरुण, मित्र, नाथ से उनका क्या किया गया है? उल्लेख किया गया है। और इसके अलावा इनका उल्लेख कहाँ पे मिलता है? ऋग्वेद में मिलता है।
दूसरा है कसाइट अभिलेख। 1600 ईसा पूर्व के इस अभिलेख में यह सूचना मिलती है कि ईरानी आर्यों की एक शाखा भारत आई थी। यानी हमें 1600 ईसा पूर्व में एक अभिलेख मिलता है जिसमें हमें पता चलता है कि ईरानी आर्यों की जो एक शाखा है वो भारत आई थी। अब देखिए, आर्यों के मूल स्थान निवास के बारे में विभिन्न विद्वानों का मत जो है अलग-अलग है, तो हम देखते हैं किनका क्या मत रहा। बाल गंगाधर तिलक की बात करें तो उनका मानना है कि आर्ट आर्कटिक जो प्रदेश है, उत्तरी ध्रुव है, उधर से आर्य आए थे। अगर हम उसके बाद बात करें दयानंद सरस्वती की तो उनके हिसाब से तिब्बत से आए थे। डॉक्टर संपूर्णानंद की बात करें तो उनका मानना है कि आल्प्स पर्वत के पूर्व में यूरेशिया के निकट। उसके बाद अगर हम बात करें डॉक्टर अविनाश चंद्र की तो उनका मानना है सप्त सैंधव क्षेत्र से आए थे। पंडित गंगानाथ झा की बात करें तो उनका मानना है कि बहरसी देश से आए थे। डॉक्टर एस त्रिवेदी की बात करें तो देविका मुल्तान से। मेयर कीथ और ओल्डन वर्ग की अगर बात करें तो पामीर का जो पठार है वहाँ से उनका मानना है। विलियम्स जोन्स की बात करें तो यूरोप से आए थे। पी गाइल्स की बात करें तो हंगरी यूरोप डेनव्यू घाटी नदी घाटी से आए थे। मैक्स मुलर की बात करें तो मध्य एशिया जो बैक्टीरिया है वहाँ से आए थे। बैंडेनिस्टन की अगर बात करें तो दक्षिणी रूस। नेहरिंग एवं गार्डन चाइल्ड्स की बात करें तो दक्षिणी रूस। पेंका एवं हर्ट की बात करें तो जर्मनी के मैदानी भाग से। एल डी कला की बात करें तो कश्मीर एवं हिमालय क्षेत्र से। रोड्स की बात करें तो बैक्टीरिया से। यानी ये जितने भी विद्वान हैं उनका मानना है, उनका अलग-अलग मत है कि आर्य यहाँ से आए थे, आर्य वहाँ से आए थे। लेकिन इन सब में जो है जो सर्वाधिक जो मान्य है किसका है, मैक्स मुलर का। कहाँ से, मध्य एशिया से। अब ऋग्वेद की रचना की तिथि की बात करें तो अलग-अलग विद्वान जो है इसकी अलग-अलग जो है डेट देते हैं, वो भी देखते हैं। जैकोबी की बात करें तो उनका मानना है कि 3000 ईसा पूर्व जो है इसकी रचना हुई थी। मैक्स मुलर की बात करें तो 1200 से 1000 ईसा पूर्व वो मानते हैं। तिलक की बात करें तो 6000 ईसा पूर्व। मान्य तिथि जो है 1500 से 1000 ईसा पूर्व जो है इसका माना जाता है। और विंटर निट्स की बात करें तो 2500 से 2000 ईसा पूर्व। यानी अलग-अलग विद्वान हैं, उनका अलग-अलग जो है क्या है मानना है। अब हम बात करते हैं ऋग्वेद की। भारत आगमन के क्रम में आर्य मध्य एशिया और ईरान से पहुंचे। भारत में आर्यों की जानकारी ऋग्वेद से मिलती है। हमने पहले भी पढ़ा है कि जो आर्य हैं उनकी जानकारी कहाँ से हमें मिलती है, ऋग्वेद से मिलता है। और ये कहाँ से आए थे, मध्य ईरान और मध्य एशिया से आए थे। ईरान और मध्य एशिया से आए थे। ऋग्वेद ऋग्वेद हिंद यूरोपीय भाषाओं का सबसे प्राचीनतम और पवित्र ग्रंथ है। ऋग्वेद में इंद्र, अग्नि, मित्र, वरुण आदि देवताओं की स्तुतियाँ संग्रहित हैं, जिसकी रचना विभिन्न गोत्रों के ऋषियों और मंत्र सृष्टाओं ने की है। देखिए, जो ऋग्वेद है ये हिंदी यूरोपीय भाषाओं का प्राचीनतम जो है और पवित्र क्या है, ग्रंथ है। और इसमें आपको अग्नि, इंद्र, मित्र, वरुण आदि देवताओं की स्तुतियाँ संग्रहित है, जिसकी रचना जो है आप देखेंगे कि विभिन्न गोत्रों के जो ऋषि हैं उन्होंने की है, जैसे गौतम है, शांडिल्य हैं, वशिष्ठ हैं, अलग-अलग जो है ऋषियों ने मिलके इसकी रचना की है, जिसमें दस मंडल या भाग है। इसमें क्या है, दस मंडल है या जिसको भाग भी बोलते हैं, जिसमें मंडल दो से सात तक प्राचीनतम अंश हैं। प्रथम और दसम मंडल सबसे अंत में जोड़े गए। देखिए, बेसिकली हम क्या देखते हैं कि एक से कोई चीज़ स्टार्ट होता है, एक दो तीन, लेकिन ऋग्वेद में क्या है कि जो प्रथम है और जो दसम मंडल है ये सबसे लास्ट में जोड़े गए हैं। और इसमें कितने टोटल मंडल हैं, दस मंडल है, जिसको दस भाग भी बोलते हैं, जिसमें दो मंडल से लेके सात तक जो है प्राचीनतम अंश है। ऋग्वेद के मंत्रों का पाठ करने वाला पुरोहित होत्री कहलाता है। देखिए, आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि ऋग्वेद में जो है मंत्रों का पाठ करने वाला क्या कहलाता है, तो क्या कहलाता है, होत्री कहलाता है। इराक में मिले लगभग 1600 ईसा पूर्व के कसाइट अभिलेख में तथा सीरिया में मितनी अभिलेख में आर्य आर्य नाम का उल्लेख मिलता है। देखिए, हम क्या देखते हैं, अभी हमने ऊपर देखा पुरातात्विक जो साक्ष्य हमें मिले हैं उसमें हम देखते हैं कि ईरान और यहाँ पे आप आपने क्या देखा कि जो पुरातात्विक साक्ष्य हैं ईरान और जो बेगाजा बेगाज कोई अभिलेख, जो मितनी अभिलेख है और जो कसाइट अभिलेख है, ये जो है कसाइट जो ईरान से है और जो मितनी है, हमें क्या मिलता है यहाँ से, आर्यों के जो है लिखे हुए साक्ष्य मिलते हैं कि यहाँ पे आर्य जो शब्द है उनका क्या किया गया है, उल्लेख किया गया है। तो ईरान में मिले अभिलेख जो है 1600 ईसा पूर्व के कसाइट अभिलेख तथा सीरिया में जो मितनी अभिलेख जो हमें मिले हैं वहाँ पे आर्यों के नाम का क्या है, उल्लेख मिलता है। चौथे मंडल के तीन मंत्रों की रचना तीन राजाओं ने की है। इसमें क्या है कि जो चौथा मंडल है उसमें जो तीन मंत्रों की जो रचना है वो तीन राजाओं ने की है, त्रासदस्यु, अजमीढ़ तथा पूर्मीढ़। ये कौन कौन है? त्रासदस्यु है, अजमीढ़ है तथा पूर्मीढ़ है। नौवां मंडल सोम को समर्पित है। जो नौवां मंडल है वो किसको समर्पित है? सोम को समर्पित है, अतः इसे सोम मंडल कहा जाता है। इसलिए इसको क्या कहा जाता है? सोम मंडल कहा जाता है। दसवां मंडल सबसे अंत में जोड़ा गया है, अतः इसी के एक भाग पुरुष सूक्त में चतुर्वर्ण व्यवस्था की स्थापना की गई, माने स्थापना मिलती है। इसी मंडल में देवी सूक्त का उल्लेख है जिसमें वाक शक्ति की उपासना की गई है। ऋग्वेद के ब्राह्मण्य ग्रंथ ऐतरेय एवं कौशिकी है। देखिए अब हम यहाँ पे क्या देखते हैं कि जो नौवां मंडल है वो क्या है? सोम को समर्पित है, इसलिए उसको हम क्या बोलते हैं? सोम मंडल कहते हैं। दसवां मंडल सबसे अंत में जोड़ा गया है। इसी के एक भाग में जो पुरुष सूक्त के जो चतुर्वर्ण है, जो हम देखते हैं बाद में देखेंगे कि जो उत्तर वैदिक काल है वहाँ पे वर्ण व्यवस्था जो है सबसे ज़्यादा हावी हो गई थी, यहीं से उसकी क्या की गई है? स्थापना कर दी गई है। और इसी मंडल में देवी सूक्त का क्या किया गया है? उल्लेख किया गया है। वाक शक्ति की उपासना भी की गई है। ऋग्वेद के ब्राह्मण ग्रंथ ऐतरेय और कौशिकी है। जो ऋग्वेद के जो ब्राह्मण ग्रंथ है वो कौन कौन है? ऐतरेय एवं कौशिकी है। आयुर्वेद को ऋग्वेद का उपवेद कहा गया है। जो आयुर्वेद है उसको ऋग्वेद का उपवेद कहा गया है। ऋग्वेद की सर्वाधिक पवित्र नदी कौन सी है? सरस्वती नदी है। कौन है? सरस्वती नदी है। इसे नदीत्मा यानी नदियों में श्रेष्ठ कहा गया है। जो नदीत्मा है इसको क्या कहा गया है? नदियों में श्रेष्ठ कहा गया है। ऋग्वेद में यमुना का उल्लेख तीन बार एवं गंगा जिसको जाह्नवी बोलते हैं का उल्लेख एक बार दसवें मंडल में मिलता है। देखिए जो यमुना नदी है उसका उल्लेख कितनी बार मिलता है? तीन बार। और गंगा नदी का उल्लेख कितनी बार मिलता है? एक बार मिलता है। और ये कहाँ है? दसवें मंडल में है। अस्तोमा सादगम्य वाक्य जो है ऋग्वेद से लिया गया है। जो अस्तोमा सदगम्य जो है वाक्य कहाँ से लिया गया है? ऋग्वेद से लिया गया है। त्रास दस्यु अजमडी तथा पूर्मिड नवा मंडल सोम को समर्पित है, अतः इसे सोम मंडल कहा गया है। यानी जो इसमें हमने देखा कि जो त्रास दस्यु अजमडी और पूर्मिड जो है नौवां मंडल जो है सोम को समर्पित है, अतः इसे सोम मंडल कहा गया है।
आर्य शब्द से एक जाति विशेष को समझा जाता है। जो आर्य शब्द है इससे आपको एक जाति विशेष की जो है समझ मिलती है। आरंभिक भारतीय विद्वानों ने इस शब्द का यही अर्थ लगाया है। आर्यों को भारतीय सभ्यता एवं संस्कृति का संस्थापक माना जाता है। जो आर्य हैं उनको भारतीय संस्कृति के जो है, भारतीय सभ्यता और संस्कृति के क्या माना जाता है? संस्थापक माना जाता है। आर्य शब्द संस्कृत भाषा से लिया गया है। आर्य जो शब्द है वो कहाँ से लिया गया है? संस्कृत भाषा से लिया गया है, जिसका अर्थ उत्तम, श्रेष्ठ व्यक्ति या उच्च कुल में उत्पन्न माना जाता है। जिसका मतलब होता है कि श्रेष्ठ है, उत्तम है, श्रेष्ठ है या उच्च कुल में उत्पन्न माना जाता है। आरंभिक आर्यों का निवास पूर्वी अफगानिस्तान, पाकिस्तान और पंजाब, भारत के पंजाब तथा हरियाणा से था। जो आरंभिक आर्यों का जो निवास स्थान है कहाँ माना जाता है? पाकिस्तान, अफगानिस्तान पूर्वी और भारत के पंजाब और हरियाणा, ये जो जगह है यहाँ से आरंभिक जो आर्य हैं उनके निवास स्थान माना जाता है। ऋग्वेद में अफगानिस्तान की अफगानिस्तान की कुर्रम तथा कुभा आदि कुछ नदियों तथा सिंधु और उसकी पांच सहायक नदियों का उल्लेख है। देखिए ऋग्वेद में जो है हम देखते हैं जहाँ गंगा यमुना का भी उल्लेख है, उसी तरह जो है यहाँ पे सिंधु आर्यों की जो अ, अफगानिस्तान की जो कुर्रम तथा कुभा आदि कुछ नदियां हैं, उसके अलावा सिंधु और उसकी पांच सहायक नदियां हैं उसका भी उल्लेख है। सिंधु आर्यों की सबसे प्रमुख नदी है। जो सिंधु नदी है आर्यों की सबसे प्रमुख नदी है, जिसका उन्होंने बार बार उल्लेख किया है। सिंधु नदी का उल्लेख उन्होंने क्या किया है? बार बार किया है। अब यहाँ पे देखते हैं कि जो ऋग्वेद के प्रमुख मंडल हैं और उसके जो रचयिता है वो कौन कौन है। हम बात करते हैं द्वितीय मंडल की। इसके रचयिता कौन है? गृत्स गृत्समद भाग भार्गव जो है इसके रचयिता है। तृतीय की बात करें तो विश्वामित्र, गायत्री मंत्र का उल्लेख इसी में है। चौथा जो है वामदेव, कृषि संबंधी प्रक्रिया। पांचवा जो है अत्रि, छठा जो है भारद्वाज, सातवां जो है वशिष्ठ, आठवां जो है कण्व ऋषि एवं अंगिरस अंगिरस और नौवां जो है पवमान अंगिरा सोम का वर्णन, दसवां जो है क्षुद्र सुक्तीय और महासुक्तीय। ये जो है आपको ऋग्वेद के जो है प्रमुख मंडल जो है और उनके रचयिता रहे।
अब देखिए ये जो है आ, ये थोड़ा उल्टा है, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ इसमें क्या लिखा है। देखिए इसमें लिखा गया है जो वेद है, कौन कौन से वेद हैं और वो उसमें जो ब्राह्मण है वो कौन से हैं, उसमें सूक्त कितने हैं यानी मंत्र कितने हैं उसमें, उसके उपनिषद के बारे में लिखा गया है, अरण्यक जो है कौन कौन है, और अध्येता जो है और उपवेद जो है वो क्या है इसमें। तो हम सबसे पहले बात करेंगे ऋग्वेद की। तो ऋग्वेद के जो ब्राह्मण है कौन कौन है, कौशी कौशितकी और ऐतरेय है, और इसमें कितने मंत्र हैं, एक हज़ार अट्ठाईस, हमने स्टार्टिंग में ही देखा है। और उपनिषद क्या क्या है इसमें, कौशितकी, ऐतरेय, और अरण्यक क्या है इसमें, ऐतरेय, कौशितकी, और अध्येता क्या है, होत्री, और उपवेद इसका क्या है, आयुर्वेद, या जिसको प्रजापति भी बोलते हैं। ये तो ऋग्वेद है। दूसरा हम अगर बात करें यजुर्वेद की, तो यजुर्वेद में हम देखेंगे जो यजुर्वेद के जो ब्राह्मण है वो कौन है, तैत्तिरीय है, शतपथ है। इसमें मंत्रों का कुछ ज्ञान नहीं है। और उपनिषद की बात करें तो उपनिषद क्या है इसमें, तैत्तिरीय है, कठी है, श्वेताश्वर है, इस है, बृहदनायक है और मैत्रामणि है। और अरण्यक की बात करें तो इसमें भी आपको तैत्तिरीय, बृहदनायक और शतपथ मिलेंगे। और अध्येता की बात करें तो अध अध्वर्यु है। और उपवेद की बात करें तो धनुर्वेद, विश्वामित्र, यानी इसमें आपको धनुर्वेद के बारे में भी जानकारी मिलेगा। हम बात करें सामदेव की, तो ये इसके ब्राह्मण कौन है, पंचविश, इसे टांडे ब्राह्मण भी कहते हैं। और इसमें मंत्रों की संख्या कितनी है, एक हज़ार आठ सौ दस है। और इसके उपनिषद क्या है, केन और छांदोग्य है। और अरण्य की बात करें तो जैमिनीय और छंदोग्य है। और अध्येता की बात करें तो उद्गता और गंधर्व वेद, नारद। और बात करें सबसे लास्ट में यथर्वेद की, तो इसके जो ब्राह्मण है कौन है, गोपथ है। और इसमें जो मंत्र है कितना है, छः हज़ार मंत्र है इसमें। और उपनिषद की बात करें तो मांडुक्य, प्रश्न और मुंडक है। और अरण्य का इसके बारे में कुछ पता नहीं है। और अधेत्य जो है ब्रह्म है। और इसमें जो है आपको उपवेद क्या मिलेगा, शिल्पवेद, विश्वकर्मा। देखिए जो चार वेद है, चार वेद कौन है, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। इसके बारे में हमने जानकारी देखी। अब हम बात करते हैं जो ऋग्वेद है उसमें किस शब्द का कितना उल्लेख है। अगर हम बात करें पिता का, तो पिता शब्द का इसमें कितना उल्लेख है, पिता शब्द का इसमें उल्लेख है 335 बार, जन शब्द का 275 बार, इंद्र का 250 बार, माता का 234 बार, अश्व का 215 बार, अग्नि का 200 बार, गौ का जिसे गाय बोलते हैं 176 बार, विष का 170 बार, सोम देवता का 144 बार, विदथ का 122 बार, विष्णु का 100 बार, गण का 46 बार, वज्र गौशाला का 45 बार, कृषि का 33 बार, वरुण का 30 बार और वर्ण का 23 बार। सेना की बात करें तो 20 बार इसका उल्लेख है, ब्राह्मण का 15 बार, ग्राम का 13 बार, बृहस्पति का 11 बार, राष्ट्र का 10 बार, क्षत्रिय का 9 बार, समिति का 9 बार और सभा का 8 बार, यमुना नदी का 3 बार, वैश्य रुद्र का 3 बार, वैश्य का 1 बार, शूद्र का 1 बार, गंगा का 1 बार, राजा का 1 बार और पृथ्वी का भी 1 बार। यानी ये वो शब्द हैं जिनका जो है ऋग्वेद में उल्लेख मिलता है। अब हम बात करें ऋग्वैदिक नदियाँ की, तो कौन-कौन सी जो है ऋग्वैदिक नदियाँ हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे कौन सा है, वितस्ता। प्राचीन नाम, ये इसमें देखेंगे कि प्राचीन नाम और आधुनिक नाम, प्राचीन नाम क्या है और आधुनिक नाम क्या है। तो देखिए वितस्ता प्राचीन नाम था, अभी आधुनिक क्या है, झेलम। विपाशा प्राचीन नाम और वह आधुनिक नाम क्या है, व्यास। परुष्णी प्राचीन नाम है, अभी वर्तमान में उसे हम रावी नदी के नाम से जानते हैं। दृशद्वती या दृशधती जो घग्गर नदी है, जिसको चेतांग नदी भी बोलते हैं। क्रुव जिसको अभी कुर्रम नदी बोलते हैं। कुभा जिसको काबुल भी बोलते हैं। सदानीरा गंडक, अस्किनी चिनाब, सतुद्री सतलज, गोमल गोमती, मरुदवृद्धा कमरुवर्मन, सिंधु सिंध, सरस्वती घग्गर, सुमोन सुषमो सुसोमा सोहन और सुवास्तु स्वात। यानी वो पंद्रह नदियां हैं जिनका आपको ऋग्वेद में क्या मिलता है, उल्लेख मिलता है। और इसके प्राचीन नाम और आधुनिक नाम जो है वर्तमान में जो इसका क्या नाम है उसके बारे में हमने अभी देखा है। अब हम बात करते हैं सामवेद की। देखिए साम का तात्पर्य है गान से। हमने अभी देखा जब हम पढ़ रहे थे जो उपवेद वगैरह जो होता है जिसको गंधर्व वेद भी बोलते हैं, तो सामवेद का तात्पर्य जो है क्या है, गान से। सामवेद से ही सर्वप्रथम सात स्वरों सा रे गा मा प ध नी जो ये सात स्वर जो हैं सबसे पहले कहाँ से मिले? सामवेद से ही मिले, ये जानकारी प्राप्त होती है। इसलिए इसे भारतीय संगीत का जनक माना जाता है। सामदेव के मंत्र सूर्य देवता को समर्पित है। इनके जो मंत्र है उन किनको समर्पित है? सूर्य देवता को। पुराणों में साम सामवेद की सहस्त्र शाखाओं का उल्लेख है। सामवेद एवं अथर्ववेद में कोई अरण्यक नहीं। हमने देखा कि जो अरण्यक की बात करें तो सामवेद में भी नहीं है और अथर्ववेद में भी नहीं है। सामवेद का ऋत्विक उद्गान उद्गाता कहलाता है। सामवेद का ऋत्विक उद्गाता कहलाता है, जिसका कार्य ऋचाओं का सस्वर गान करना था। सामवेद का उपवेद गंधर्व वेद कहलाता है। हमने देखा जो गंधर्व वेद है वो किससे संबंधित है? जो नारद मुनि है उससे संबंधित है। सामवेद के प्रमुख उपनिषद छंद छंदोग्य तथा जैमिनीय है तथा मुख्य ब्राह्मण ग्रंथ पंचविश है। हम जब उधर हम देख रहे थे वेद और उसके ब्राह्मण की बात कर रहे थे तो हमने सामवेद में पढ़ा था जो है पंचविश, जिनको टांडेय ब्राह्मण भी कहा जाता है। अब हम बात करते हैं यजुर्वेद के जो दो दो प्रधान रूप हैं वो क्या क्या है। एक है आपके कृष्ण यजुर्वेद, इसकी चार शाखाएं हैं, काठक, कपिष्ठल, मैत्रीय, तैत्तिरीय संहिता, शुक्ल यजुर्वेद। देखिए जो यजुर्वेद है उसके कितने प्रधान हैं? दो प्रधान हैं। कौन है? कृष्ण यजुर्वेद, दूसरा क्या है? शुक्ल यजुर्वेद। अगर कृष्ण यजुर्वेद की बात करें तो इसकी चार शाखाएं कौन कौन है? काष्ठक है, कपिष्ठल है, मैत्रीय है और तैत्तिरीय संहिता है। अब हम बात करें शुक्ल यजुर्वेद की, तो शुक्ल यजुर्वेद की बात करें तो इसे वाजसेनीय संहिता भी कहते हैं। इसको क्या बोलते हैं? वाजसेनीय संहिता भी कहते हैं। अब हम बात करते हैं यजुर्वेद की, तो यजुर्वेद जो है, यजु का अर्थ यज्ञ से है, यानी इसमें जो है आपको यज्ञ से संबंधित जो है कुछ जानकारी मिलेगा। इसमें यज्ञ की विधियां प्रतिपादन किया गया है। इसमें यज्ञ एवं बलि संबंधित मंत्रों का वर्णन है। यजुर्वेद गद्य एवं पद्य दोनों में लिखा गया है। इसे गद्य में भी लिखा गया है और पद्य में भी लिखा गया है। यजुर्वेद का ऋत्विक अध्वर्यु कहलाता था, जिसका कोई कार्य जिसका कार्य इस वेद के मौलिक गद्य भाग को पढ़ना तथा यज्ञ संबंधी कार्य कराना था। इनका क्या कार्य था? गद्य जो भाग था उसको पढ़ना और यज्ञ जो है उसको कराना था।
धनुर्देव, धनुर्देव को यजुर्वेद का उपवेद कहा जाता है। जो धनुर्देव हैं उनको जो है यजुर्वेद का उपवेद कहा जाता है। यजुर्वेद में सर्वप्रथम राजसूय एवं वाजपेयी यज्ञ का उल्लेख मिलता है। इसी में आपको जो है राजसूय यज्ञ और वाजपेयी यज्ञ का उल्लेख मिलेगा। यजुर्वेद में हाथियों का पालन का उल्लेख है। इसमें जो है हाथियों के पालन का क्या किया गया है, उल्लेख किया गया है। ऋग्वेद, सामवेद तथा यजुर्वेद को वैदेत्री के नाम से जाना जाता है। जो ऋग्वेद है, सामवेद है और यजुर्वेद है, इसको वैदेत्रीय के नाम से जाना जाता है। अब हमारा जो चौथा वेद है वो कौन सा है? अथर्ववेद। अथर्ववेद को ब्राह्मण वेद, श्रेष्ठ वेद, जिसको श्रेष्ठ वेद कहा जाता है, अर्थात ऋषि के नाम पर इस वेद का नाम अथर्वदेव पड़ा है। जो अथर्ववेद है उसको क्या कहा जाता है? ब्रह्मवेद कहते हैं। इसको क्या बोलते हैं? ब्रह्मवेद कहते हैं। और इसका नाम जो है ऋषि के नाम पर अथर्ववेद पड़ा है। अथर्ववेद का ब्राह्मण ग्रंथ गोपथ है। हमने देखा कि इसके जो ब्राह्मण है वो कौन थे? गोपथ थे। इसमें याज्ञिक अनुष्ठानों का वर्णन नहीं है। इसमें क्या है? याज्ञिक अनुष्ठानों का वर्णन नहीं है। अथर्ववेद में 20 अध्याय, 731 सूक्त एवं 6000 मंत्र है। इसमें वशीकरण, जादू टोना, भूत प्रेतों एवं औषधियों से संबंधित मंत्रों का क्या मिलता है? वर्णन मिलता है। इसमें आपको क्या मिलेगा? वशीकरण मिलेगा, जादू टोना मिलेगा, भूत प्रेतों एवं औषधियों से संबंधित मंत्रों का भी इसमें वर्णन मिलेगा। अथर्ववेद में कुरु के राजा परीक्षित का उल्लेख है। जो कुरु के राजा जो परीक्षित है उनका इसमें उल्लेख है, जिन्हें मृत्यु लोक का देवता बताया गया है। इन्हें जो है कुरु के जो राजा है उनको क्या कहा गया है? मृत्यु लोक के देवता कहा गया है। अथर्ववेद का उपवेद जो है शिल्पवेद कहलाता है। इसका जो उपवेद क्या कहलाता है? शिल्पवेद कहलाता है। काशी का प्राचीनतम उल्लेख अथर्ववेद में मिलता है। जो काशी है उसका जो है प्राचीनतम उल्लेख जो है कहाँ मिलता है? अथर्ववेद में मिलता है। अथर्ववेद के मंत्रों का उच्चारण करने वाले पुरोहित को ब्रह्म कहा गया, कहा जाता था। जो इसके मंत्र को उच्चारण कहते, करते थे उनको क्या कहा जाता था? ब्रह्म कहा जाता था। अथर्ववेद में सभा एवं समिति को प्रजापति की दो पुत्रियां कहा गया है। इसमें जो है सभा एवं समिति को क्या कहा गया है? प्रजापति की जो दो पुत्रियां कहा गया है। अथर्ववेद में सभा और समिति को प्रजापति की दो पुत्रियां कहा गया है। अथर्ववेद का एकमात्र ब्राह्मण ग्रंथ गोपित ही है। देखिए इसका जो एकमात्र जो ग्रंथ है वो कौन है? गोपित है। इनके उपनिषदों में मुंडकोपनिषद और प्रश्नों को जो प्रश्नोपनिषद है, इसके देखिए उपनिषद कौन कौन है, एक तो है आपको मुंडको मुंडकोपनिषद, दूसरा प्रश्नोपनिषद तथा मांडुक्योपनिषद, ये तीन जो है इसके प्रमुख उपनिषद है। अब हम बात करते हैं आरण्यक की। आरण्यक क्या है? आरण्यक मूलतः ब्राह्मण ग्रंथों के परिशिष्ट के रूप में पाए जाते हैं। वनों में रचे जाने के कारण ये आरण्यक कहा गया है। देखिए ये क्या है, ब्राह्मण ग्रंथों में जो है ये परिशिष्ट के रूप में पाए जाते हैं, लेकिन इसकी जो रचना है वनों में किया गया है, इसीलिए इसको आरण्यक कहे जाते हैं। वर्तमान में उपलब्ध सात प्रमुख आरण्यक ऐतरेय, तैत्तिरीय, माध्यन माध्यन्दिन, शांखायन, मैता मैत्रायणी, तलवकार और बृहदारण्यक जो है ये कौन कौन से हैं? ये सात जो है प्रमुख आरण्यक है। अब बात करते हैं उपनिषद की। तो उपनिषद कौन कौन सा है और उपनिषद क्या है? यह भारतीय दार्शनिक विचारों का प्राचीनतम संग्रह है। जैसे हम आज भी दार्शनिक की बात करते हैं ना, तो ये जो भारतीय जो दार्शनिक है उनका क्या है, प्राचीनतम संग्रह है। इसमें शुद्धतम ज्ञान पक्ष पर बल दिया गया है। इसमें क्या किया गया है, जो शुद्धतम जो ज्ञान पक्ष है उस पर बल दिया गया है। उपनिषद को भारतीय दर्शन का स्रोत अथवा पिता माना जाता है। इसको क्या माना जाता है? भारतीय दर्शन का स्रोत अथवा पिता माना जाता है। उपनिषदों की कुल संख्या जो है 108 है। ये वेदों संबंधित, सामवेद से संबंधित छंद योग दोग्य उपनिषद में तत्वमसि का प्रथम उल्लेख है। देखिए उपनिषदों की कुल संख्या कितनी है? 108 है। जो बृहदारण्यक को उपनिषद है उसमें अश्वमेघ जो यज्ञ है उसकी विवेचना की गई है, यानी अश्वमेघ कैसे किया जाता है, कब किया जाता है, उसकी जो भी जानकारी है वो बृहदारण्यक जो उपनिषद है उसमें किया गया है। कठोपनिषद जो है उसमें यम तथा नचिकेता के जो संवाद का जो है वर्णन है उसको किया गया है। यमराज ने नचिकेता को अध्यात्म तत्व की क्या की थी, शिक्षा दी थी, उसकी जो है जानकारी आपको कहाँ पे मिलेगी, कठोपनिषद में मिलेगी। भारत का राष्ट्रीय आदर्श वाक्य सत्यमेव जयते मुंडकोपनिषद जो है में उल्लेखित है। जो सत्यमेव जयते हैं कहाँ से लिया गया है, मुंडकोपनिषद से लिया गया है। राजा की उत्पत्ति सिद्धांत का वर्णन सर्वप्रथम ऐतरेय ब्राह्मण में मिलता है।
आर्य लोग जहाँ प्रथमतः बसे वह संपूर्ण क्षेत्र सप्त सिंधु यानी सात नदियों का देश के नाम से प्रसिद्ध हुआ। इसमें अफगानिस्तान का भाग भी सम्मिलित है। यानी आर्य लोग जहाँ सबसे पहले बसे वो संपूर्ण क्षेत्र क्या कहलाता है? सप्त सिंधु कहलाता, यानी सात नदियों का देश। इसमें अफगानिस्तान का जो भाग है उसको भी क्या किया जाता है? सम्मिलित किया जाता है। ईशोपनिषद में याज्ञवल्क्य और श्वेतकेतु संवाद है। मुंडकोपनिषद में शिक्षा के विषयों में वेदांगों को भी शामिल किया गया है, यानी इसमें जो शिक्षा के विषय के वेदांग है उसको भी शामिल किया गया है मुंडकोपनिषद में। और ईशोपनिषद में जो है याज्ञवल्क्य और श्वेतकेतु संवाद जो है उसको उल्लेख मिलता है उसका। अब बात करते हैं जनजातीय संग्रह संघर्ष की। ऋग्वेद में इंद्र को पुरंदर कहा गया है। ऋग्वेद में क्या किया गया है? इंद्र को पुरंदर कहा गया है, जिसका अर्थ है दुर्ग को तोड़ने वाला। जिसका अर्थ क्या है? दुर्ग को तोड़ने वाला। आर्यों के पांच कबीले अर्थात जन थे, जिनका समुदाय पंचजन कहलाता था, यानी ये पांच समुदाय में रहते थे, इसलिए इन्हें पंचजन समुदाय भी कहते थे। ये अनु, पुरु, तुवर्स, द्रह्युसु, द्रह्यु तथा यदु थे। एक काम करते हैं, आज यहीं तक रहने देते हैं। अगले वीडियो में जो है इसके आगे से हम जो है कंटिन्यू करेंगे। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं इसके अगले पार्ट के साथ। तब तक के लिए आप हमारे वीडियो को पूरा देखिए, और अगर आपका कोई भी कमेंट है, सजेशन है, तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। धन्यवाद।